ज़ीरो। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है a particle starts from rest and accelerates constantly with a metre per second square. एक पार्टिकल रेस्ट से स्टार्ट हुआ, a metre per second square उसका एक्सेलरेशन है, टी सेकेंड तक एक्सेलरेट करता है, मतलब एक्सेलरेशन का मतलब स्पीड बढ़ रही है, स्पीड बढ़ रही है, स्पीड बढ़ रही है, कब? टी सेकेंड्स तक। उसके बाद then retard, uniformly retard with the same acceleration, तो फिर ए से ही, ए से ही रिटार्ड करता है और फाइनली उसकी स्पीड हो जाती है जीरो, फाइनली उसकी स्पीड हो जाती है जीरो। तो बना के दिखा दो एक्स टी ग्राफ। कोई ट्रिक व्रिक नहीं होती है इसमें, कंसेप्ट होता है फिजिक्स में। देखो ट्रिके ट्रुके नहीं रटनी होती हैं, समझोगे तो सारे क्वेश्चन करोगे। अब देखो चार ग्राफ दे रखे हैं अपन को, पार्टिकल जो है जीरो से स्टार्ट होके, जीरो स्पीड से स्टार्ट होके कुछ, आ, कुछ डिस्टेंस तक, कुछ टाइम तक एक्सेलरेट करता है, ठीक है ना। एक्सेलरेशन होगा मतलब वेलोसिटी इंक्रीज होगी, समझ में आई बात। एक्स टी ग्राफ दे रखा है मेरे को, एक्स टी ग्राफ का जो स्लोप होता है वो मेरे को वेलोसिटी देता है, तो क्योंकि एक्सेलरेट हो रही है बॉडी तो वेलोसिटी बढ़ रही होगी। अब देखो अगर मैं स्लोप बनाऊँ, स्लोप को कैसे चेक करना है, बढ़ता हुआ स्लोप होना चाहिए, क्योंकि एक्स टी ग्राफ का स्लोप वेलोसिटी देता है और वेलोसिटी अपनी बढ़ रही है, तो इसका मतलब स्लोप भी अपना इंक्रीज हो रहा होगा ना। अब इंक्रीज, इंक्रीजिंग स्लोप को कैसे चेक करना है, देखो यहाँ पे एक पॉइंट लो और एक टेंजेंट ड्रॉ करो, कुछ theta angle, theta one angle बन रहा है। फिर थोड़े से दूर पे एक और पॉइंट लो, टेंजेंट ड्रॉ करो, एक्स एक्सिस से, एक्स एक्सिस से, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल मेजर करो, क्या बढ़ रहा है एंगल? एंगल बढ़ रहा है, स्लोप बढ़ रहा है, स्लोप बढ़ रहा है, वेलोसिटी बढ़ रही है, वेलोसिटी बढ़ रही है मतलब बॉडी एक्सेलरेट हो रही है, तो ये ग्राफ अपना सही हो सकता है। आगे भी चेक कर लेता हूँ उसको, फिर यहाँ से ये ग्राफ अपना ऐसे हो रहा है, ठीक है ना। फाइनली ग्राफ देखो ऐसा दे रखा है अपन को ऐसा, तो यहाँ स्लोप क्या हो जाएगा, जब भी हॉरिजॉन्टल लाइन बने ना स्लोप जीरो होता है, फाइनल वेलोसिटी जीरो हो रही है क्या, जीरो हो रही है, ठीक है ना। और वेलोसिटी ये देखो यहाँ पे स्लोप कुछ ये थीटा वन एंगल है, फिर स्लोप मेरा घटता जा रहा है, देखो मेरा एंगल कम हो गया, एंगल कम हो गया, ये वाला एंगल ज़्यादा है, ये वाला एंगल कम है, तो वेलोसिटी भी तो कम हो रही है, तो ये मेरा सही है आंसर। इधर देखो, इधर तो स्ट्रेट लाइन आ रही है, स्ट्रेट लाइन का मतलब क्या हुआ, uniform velocity, straight line X T graph straight line मतलब यूनिफॉर्म वेलोसिटी, क्योंकि स्लोप क्या है, चेंज हो रहा है क्या स्लोप, नहीं हो रहा चेंज स्लोप, तो वेलोसिटी भी चेंज होगी क्या, नहीं होगी, तो एक्सेलरेशन क्या हुआ, जीरो हुआ, तो ये गलत हो गया। ये वाला देखो, अच्छा इनमें और इनमें कंफ्यूजन होती है, जो रटते हैं ना ट्रिके ट्रिके रटते हैं, वो इन दोनों में गलत करते हैं, ट्रिके ट्रिके नहीं रटनी रटी जाती फिजिक्स में। आई बात समझ में, कंसेप्ट सीखा जाता है, कंसेप्ट लगाया जाता है, कंसेप्ट सीख लिया कुछ भी आ जाए यार, कैसे भी गोलमोल हो जाए चीजें, कभी गलत नहीं करने वाले तुम, गारंटी है, कंसेप्ट सीखो। अब ये यहाँ पे ड्रॉ करी टेंजेंट, ठीक है, थीटा वन एंगल बन रहा है, फिर यहाँ पे ड्रॉ करो, देखो एंगल कम हो रहा है एक्स एक्सिस से, ये कम होता जा रहा है एंगल, इधर ज्यादा एंगल है, है ना, और इधर कुछ कम एंगल है, ये कम एंगल है, तो वेलोसिटी घट रही है।
क्वेश्चन ने बोला वेलोसिटी तो बढ़ रही है, तो गलत हो गया ये। ऐसे देख देख के ही पता लग जाएगा तुमको, आई बात समझ में। और ये तो स्ट्रेट लाइन नहीं तो वैसे ही गलत है, स्ट्रेट लाइन होगी नहीं। एक बात यहाँ से क्वेश्चन से और सीख लो, जब भी एक्सेलरेटेड मोशन होगा और एक्सटी ग्राफ बन रहा है, कर्व लाइन आएगी, कर्व लाइन बनती बनती है ना, बन रही है। ये चीज याद रखो, ये ट्रिक नहीं है, ये ध्यान रखने वाली चीज है। आगे चलो।